हेलो गाइस, मैं Harsh और आ गया हूँ एक और नए वीडियो के साथ। और गाइस आज हमारे पास है केटीएम की Adventure 390। ये भाई एक ऐसी गाड़ी ना जो कि एक पावर पैक्ड गाड़ी है। ऊपर से इस गाड़ी में आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे फीचर मिल जाते हैं। इसमें आपको ट्रैक्शन कंट्रोल हो गया, क्विक शिफ्टर हो गया, एबीएस के बहुत सारे मोड मिल जाते हैं, स्ट्रीट मोड हो गया, ऑफ रोड मोड हो गया, भाई हर चीज़ देखने को मिल जाती है। ऑफ रोड वाला व्हीकल है, देखने में गाड़ी काफ़ी अच्छी लगती है, काफ़ी बड़ी बड़ी फील होती है। ऊपर से इस गाड़ी में जो है आपको बहुत ही ज़्यादा स्पोर्टी वाला लुक देखने को मिल जाता है। फ्रंट से हो चाहे रियर से, उसमें जो मीटर कंसोल है आपको पूरा ही फुल एलईडी वाला देखने को मिल जाता है, पूरा एकदम कलर वाला इसमें डिस्प्ले मिल जाता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा सही, काफ़ी ज़्यादा अपीलिंग देखने में लगता है। बाकी गाड़ी जो है काफ़ी ह्यूज देखने में लग जाती है। इसमें फ्रंट में जो है आपको सीधा सीधा नाइनटीन इंचेस के व्हील देखने को मिल जाते हैं। अपन आते हैं गाड़ी के फ्रंट में। फ्रंट से अगर बात करते हैं तो फ्रंट पे जो है पूरा ये आपको एलईडी वाला हेडलाइट सेटअप मिल जाता है। इसमें डीआरएल्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। टर्न इंडिकेटर जो है पूरा एलईडी वाला मिल जाता है। ऊपर से इस गाड़ी में जो वाइजर है आपको कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है, ट्रांसपेरेंट वाला, जो कि ऑफ रोडिंग के टाइम पे अगर कीचड़ वगैरह आ जाता है, मड वगैरह आ जाता है या फिर कोई कचरा वगैरह भी आता है तो डायरेक्टली जो है आपके एकदम चेहरे पे नहीं आएगा या फिर आपकी बॉडी पे नहीं आएगा, एरोडायनेमिकली जो है आपके ऊपर से निकल जाएगा। यहाँ पे आपको जो है अप साइड डाउन वाले फोर्क मिल जाते हैं डब्ल्यू पी के। फ्रंट में आपको 100 बाय 90 बाय 19 सेक्शन के टायर देखने को मिल जाते हैं। इस गाड़ी के में जो है आपको एलॉय व्हील देखने को मिल जाता है, तो बिल्कुल ट्यूबलेस वाले टायर है। ऊपर से इस गाड़ी में जो एलॉय व्हील वगैरह लगे हुए काफ़ी ज़्यादा सही देखने में लगते हैं। इसमें जो आपको डुअल चैनल एबीएस वगैरह हर चीज़ देखने को मिल जाता है। इसमें जो है एबीएस के मोड्स वगैरह भी हैं, तो इसमें जो है आपकी एबीएस की सेंसिटिविटी वगैरह भी कम ज़्यादा कर सकते हो। इसका जो है अभी मीटर कंसोल बंद है, वरना मैं दिखा देता। काइंड ऑफ आपको ये 390 वाला मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है, वो चीज़ें हैं। बाकी आपको बहुत अच्छे फीचर्स वगैरह मिल जाते हैं, नेविगेशन वगैरह हर चीज़ देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको स्विचेस वगैरह मिल जाते हैं, जिससे कि आप जो है मीटर कंसोल वगैरह जो है अपना टॉगल कर सकते हो। इसमें जो है अपना क्या बोलते हैं लैब वगैरह देख सकते हो, टाइमर वगैरह देख सकते हो, इसमें मोड्स वगैरह चेंज कर सकते हो, ब्लूटूथ वगैरह अपना चेक कर सकते हो, ट्रिप हो गया, रेंज हो गया, टाइम हो गया, हर चीज़ देख सकते हो। बाकी इसमें मोड्स वगैरह आते हैं तो वो सब भी आप देख ही सकते हो। यहाँ पे आपको राइट साइड में जो इंजन का स्विच हो गया, इलेक्ट्रिक स्टार्ट का आपको बटन मिल जाता है। बाकी जो है आपको यहाँ पे आप देखोगे तो नकल गार्ड्स वगैरह भी देखने को मिल जाते हैं। ऊपर से जो है इसमें हैंडल बार का जो एंड है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी दी है कंपनी ने, जो कि मेरे को काफ़ी ज़्यादा सही लगी। बाकी इसमें हैंड गार्ड वगैरह जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का है, काफ़ी रगेड क्वालिटी का है, इतना ऐसे पतला पतला इतना ऐसा फील नहीं होता, वो सब चीज़ें। इस गाड़ी में आपको 14.5 लीटर का जो है पेट्रोल टैंक देखने को मिल जाता है। और ये गाड़ी जो है, ये वाला जो कलर आपको दिख रहा है ना, बिल्कुल ही नया कलर आ गया है, जो कि बहुत ही ज़्यादा सुंदर देखने में लगता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। बाकी एक चीज़ है, इस गाड़ी में जो है साइड पैनल वगैरह आप देखोगे या फिर आप टैंक फ्लैप देखोगे तो ये फाइबर के देखने को मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी के हैं। ऐसा नहीं है कि फाइबर है तो बिल्कुल ढीले डाले हैं या फिर ऐसा है कि बिल्कुल पतले से हैं, काफ़ी ज़्यादा एकदम रिजिड है, काफ़ी हार्ड प्लास्टिक बने हुए, काफ़ी अच्छा फाइबर इसमें यूज़ किया गया है, जिसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। इस गाड़ी में आपको जो है लिक्विड कूल्ड वाला इंजन देखने को मिल जाता है, जिसका कि आप रेडिएटर यहाँ से देख सकते हो। रेडिएटर भाई काफ़ी ज़्यादा चौड़ा है, काफ़ी ऊपर कर रखा है इनने, तो जो है अगर आप कचरा वगैरह आएगा, ऐसा कुछ भी होगा तो भाई बिल्कुल आपके जो रेडिएटर को बचा करके रखेगा। इस गाड़ी में आपको 373 सीसी का इंजन मिल जाता है, जो कि 42.3 बी एच पी की पावर और 37 न्यूटन मीटर का टॉर्क निकाल कर दे देता है। पावर फिगर इस गाड़ी के बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, ड्राइवेबिलिटी इस गाड़ी की काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। ऊपर से गाड़ी का जो मेटल हो गया, फाइबर हो गया, तो उसका जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी लगती है। बाकी फुटरेस्ट में जो है आपको टू थर्ड वाले मिल जाते हैं, जिसकी आप रबर वगैरह रिमूव कर सकते हो। यहाँ पे आप देखोगे तो उसमें ब्रेक पैड वगैरह में भी जो है अपना लीवर्स में है वो भी आपको एकदम टू थर्ड वाले मिल जाते हैं। तो ग्रिप वगैरह कहीं पे लूज नहीं होगी ऑफ रोड करते टाइम या फिर अगर आप जैसे बारिश हो रही है, कीचड़ आ गया तो ऐसा नहीं होगा कि आपका पैर फिसलेगा, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, जो कि सेफ्टी वगैरह के हिसाब से काफ़ी अच्छा है। स्प्लिट वाली सीट मिल जाती है और सीट की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी, काफ़ी एकदम थिन सी है, काफ़ी पतली सी है आगे साइड की। तो आप जैसे चलाओगे या फिर बैठोगे एकदम खड़े होकर के चला सकते हो इस सीट के ऊपर में, कोई भी इशू नहीं होगा। यहाँ पे Adventure लिखा हुआ मिल जाता है, यहाँ पे बिल्कुल ही टेक्सचर्ड वाला आपको जो है साइड में फाइबर मिल जाता है, मोनोसॉक सस्पेंशन मिल जाते हैं। यहाँ पे अगर एग्जॉस्ट वगैरह देखोगे तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का, ऊपर से इस गाड़ी का एग्जॉस्ट नोट भी बहुत ही ज़्यादा शानदार है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। रेयर में आपको 130 बाई एट्टी बाई सेवनटीन सेक्शन के टायर मिल जाते हैं, डुअल चैनल एबीएस मिल जाता है। टायर भी जो ऐसे मिलते हैं मतलब ऑल टेरेन वाले मिल जाते हैं, फ्रंट में चाहे हो चाहे रियर में हो, तो आप इसको ऑन रोड या फिर ऑफ रोड दोनों में ही यूज़ कर सकते हो, कोई भी इशू नहीं होगा ऑन रोड चलाने में भी ऑफ रोड चलाने में। यहाँ पे आपको 390 Adventure की यहाँ बैजिंग मिल जाती है। यहाँ पे जो ये पैनल्स है ये पूरे वाइट कलर के हैं, तो गाड़ी में जो है कलर वगैरह की जो प्रोफाइल है बहुत ही ज़्यादा अच्छी चूज़ करी गई। ऊपर से स्टिकर जो है जहाँ पे रिक्वायर्ड है वहीं पे लगाया गया, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं है ऐसा लगता है। यहाँ पे अगर आप देखो तो ग्रैबरल भी आपको काफ़ी ऐसे अलग टाइप के देखने को मिल जाते हैं, तो अगर आप जैसे टूर में जाते हो, ट्रिप्स में जाते हो तो सामान वगैरह बांध सकते हो, कोई इशू नहीं होगा। टेल लाइट पूरे ही आपको एलईडी वाली मिल जाती है, टर्न इंडिकेटर पूरे ही एलईडी वाले मिल जाते हैं। मडगार्ड अगर आप देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा सही क्वालिटी आपको देखने को मिल जाते हैं। बाकी एक चीज़ है इसमें टायर और जो अपना क्या बोलते हैं मडगार्ड के बीच में बहुत अच्छा खासा गैप मिल जाता है देखने को, जो ही काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी वाला आपको फील भी दे देगा। ऊपर से गाड़ी का एक चीज़ आप देखो, चेन वगैरह की क्वालिटी हो गई वो भी काफ़ी अच्छी है। इसमें जो है सारी गार्ड आपको देखने को मिल जाता है। सामान वगैरह जैसे आप बांधोगे या फिर कुछ भी रहेगा तो इसमें डायरेक्ट टायर में नहीं जाएगा लेफ्ट साइड से, वो सब चीज़ें हैं। यही सब आपको दिखाना। तो कैसी लगी आपको गाड़ी कमेंट्स में जरूर बताना भाई। गाड़ी लुक वाइज बहुत अच्छी है, गाड़ी में फीचर्स आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे मिल जाते हैं। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी हो गई, नेविगेशन हो गया, इसमें क्या बोलते हैं आप, इसमें आपको मोड्स मिल जाते हैं गाड़ी चलाते टाइम पे, एबीएस वगैरह अपने हिसाब से सेट कर सकते हो, क्विक शिफ्टर मिल जाता है इस गाड़ी में। फीचर इस गाड़ी में आपको बहुत ही शानदार देखने को मिल जाते हैं। इसमें आपको टो शिफ्टर देखने को मिल जाता है, लुक वाइज गाड़ी काफ़ी अच्छी लगती है। और नियरली माइलेज की अगर मैं बात करता हूँ तो 28 की एमपीएल के आसपास की दे देगी। इस गाड़ी में आपको छः गियर देखने को मिल जाता है। और गाड़ी के वजन की बात करूँ जो सबसे मेन चीज़ होती है, 177 केजी के अप्रॉक्स इस गाड़ी में आपको वजन मिल जाता है। और मेन चीज़ जो रहती है भाई साहब प्राइसिंग की, प्राइस इस गाड़ी का जो है 3.38 लाख रुपीज़ एक शोरूम रखा गया है, जो कि मेरे को ठीक लगा, ना ज़्यादा है बहुत ही ज़्यादा, ना काफ़ी ज़्यादा कमी है, मतलब एकदम एक परफेक्ट अगर बोलूँ ना तो वो रखा गया है। बाकी आपको कैसी लगी गाड़ी कमेंट में जरूर बताना। बाकी इस गाड़ी को लेने का प्लान करो तो फी तो डिटेल्स वगैरह जो है मैं डिस्क्रिप्शन पे ऐड कर दिया, वहाँ से आप चेक कर लेने डिटेल्स वगैरह। फिर जो है आप अपने बुक वगैरह अपॉइंट करके फिर जा सकते हो लेने के लिए, फिर टेस्ट ड्राइव वगैरह ले लो, फिर सेलेक्ट करो तो आपके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। मिलते हैं अपन एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।